इसी तरह से यदि लहराते हुए खूबसूरत बालों की चाहत रखते हैं, आप भी चाहते हैं आपकी पतली चोटी मोटी हो जाए और बालों की लंबाई जो है वो दुगनी तेज़ी से बढ़ना स्टार्ट हो जाए, तो आज बस ऐसे ही आपके लंबे बाल हो जाएँगे दोस्तों। यदि ये चाहत है तो आज का वीडियो आपके बहुत काम आने वाला है। आज इस वीडियो में कुछ ऐसी होम रेमेडीज़ लेकर आई हूँ जो आपके हेयर फॉल को पहली बार में ही कंट्रोल करेंगी, बालों में बहुत अच्छी चमक आएगी। इस टॉनिक को बनाना भी आसान है, लगाना भी आसान है और पहले बार में ही आप महसूस करेंगे कि मेरा बालों का गिरना काफ़ी हद तक रुक गया है, क्योंकि यहाँ पर मैंने इस्तेमाल किया है चावल का राइस वाटर। कमाल का होता है तो रिजल्ट आपको दिखाई देने लगेगा। चावल का पानी, राइस वाटर बालों के लिए एक अमृत के जैसा काम करता है। कोई सा भी चावल लीजिए, जिस राइस का इस्तेमाल खाने में करते हैं वह चावल को लीजिए, रात भर भिगा कर रखिए, सुबह उस राइस वाटर का इस्तेमाल करें। उसी तरह से मेथी का पानी, चाहे कितने भी रूखे सूखे बेजान बाल हों, मेथी को लगाना स्टार्ट करेंगे, बालों में जान आ जाएगी। मेथी और चावल आप चाहें तो दोनों को मिक्स करके भी इस हेयर ग्रोथ टॉनिक को तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर चार चम्मच चावल लूँगी, चार चम्मच मेथी लूँगी। रात भर मैंने इन दोनों चीज़ों को पानी में भिगा कर रख दिया था इस कांच की बॉटल में। सुबह की शूटिंग है, अभी आपको दिखाती हूँ। मेथी और चावल के दाने अच्छी तरह से पानी में फूल गए हैं, सोख हो गए हैं और इस पानी में, इस हेयर ग्रोथ टॉनिक में मेथी और चावल की सारी गुडनेस आ गई है, जो कि हमारे बालों की लंबाई को दुगनी तेजी से बढ़ाएगी, बालों की जड़ों को पोषण देगी। चावल के पानी में कुछ ऐसे एमिनो एसिड होते हैं जो बालों को सिल्की, शाइनी, बालों को मजबूत बनाते हैं। उसी तरह से फेनुग्रिक वाटर में, मेथी के पानी में भी ढेर सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। मेथी के बीज कमाल के होते हैं दोस्तों, यकीन मानिए मेथी के बीजों में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, विटामिन सी होता है, मेथी के बीजों में भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है। इस टॉनिक को कॉटन की सहायता से लगाइए, आप किसी ड्रॉपर की सहायता से रूट्स पर लगाइए, बालों की जड़ों पर लगाइए। कई तरीके हैं इस टॉनिक को लगाने के। तो मेथी और चावल जो कि अच्छी तरह से पानी में सोख हो गए हैं, इस टॉनिक को ज़्यादा बनाकर फ्रीज में स्टोर करें। वीक में दो बार इस टॉनिक को लगाएं, केवल दो बार के लायक इसे तैयार करें, इससे ज़्यादा नहीं, फ्रेश बनाएं। मेरी बेटी इसे आज लगाएगी, तीन दिन बाद वापस जब वह हेयर वॉश करेगी तब लगाएगी। इसे हेयर वॉश करने के वो कई बार एक रात पहले भी टॉनिक को लगाती है, रात भर लगा के रखती, जैसे तेल लगाते हैं ना वैसे ही। सुबह उठकर हेयर वॉश कर लेती है। वीक में दो बार जब मेरी बेटी ने इसे लगाया तो उसे कमाल का रिजल्ट मिला है। उसने बोला, मम्मा आपकी रेमेडी ने तो हंड्रेड परसेंट वर्क किया है। तब मैंने सोचा मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के लिए भी ये रेमेडी लेकर आती हूँ ताकि मेरे पूरे परिवार को इसका पूरा का पूरा फ़ायदा मिल सके। पोटेशियम होने के कारण जब हम मेथी का पानी, मेथी का ये हेयर ग्रोथ सीरम बालों पर लगाते हैं तो बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं। बचा हुआ मेथी और जो चावल है इसे मैं फेंकूँगी नहीं, जो कटोरी में दिख रहा है ना आपको, जिसे मैंने अभी चम्मच से हिलाया है। दही डालकर फूले हुए मेथी और राइस को आपको ग्राइंड करके स्मूथ पेस्ट बनाना है। चार बड़ा चम्मच दही डालें या थोड़ी और ज़रूरत है तो और भी डाल सकते हैं। सप्ताह में एक बार इस हेयर पैक को ज़रूर लगाइए। दही आपके स्कैल्प को मॉइस्चराइज करेगा। दही का हेयर पैक हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, डैंड्रफ की समस्या को दूर करता है, सिर की खुजली को दूर करता है। क्योंकि हम लोग बालों में तेल नहीं लगाते आजकल, फैशन है, नहीं लगा रहे हैं। बहुत ज़्यादा जब हमारे स्कैल्प में ड्राइनेस आ जाती है, सूखापन आ जाता है, तो हमें रूसी की समस्या हो जाती है। तो दही आपके स्कैल्प को हाइड्रेट करेगा, मॉइस्चराइज करेगा, ड्राइनेस की समस्या को दूर करेगा। दही में भरपूर मात्रा में protein, vitamin C, vitamin D होता है। मिक्सी के जार में मैंने वही मेथी और चावल का ये जो फूला हुआ जो चीज़ है उसे डाल दिया है। दही डालकर अच्छे से फेंट लीजिए। ज़रूरत पड़ेगी तो मैं थोड़ा दही और डालूँगी अगर मुझे ये पैक गाढ़ा लगेगा। चलिए एक क्लीन बोल में खाली कर लीजिए। एक ऐसा हेयर ग्रोथ मास्क है जिसे सभी उम्र वाले लगाएं। आपकी उम्र कम है तब भी इसे लगाइए। इसे आधा घंटा लगा कर रखें, नहीं टाइम है तो कम से कम 20 मिनट्स स्कैल्प पर लगाइए। आपके स्कैल्प को हेल्दी बनाएगा एक ऐसा हेयर ग्रोथ ये जादुई पैक है। ज़्यादा उम्र वाली जो महिलाएं हैं, मेरे जैसे जो 60 साल की महिलाएं हैं, वे भी इसे लगाएं। बालों की केयर करेंगे तो बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे। चार चम्मच दही मैं इसमें और भी ऐड कर रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा पतला हो जाए। मुझे बहुत गाढ़ा लग रहा है। इसकी कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से ठीक कर सकते हैं, गाढ़ा लगे तो थोड़ा दही मिलाकर पतला कर लीजिए। बहुत पतला भी नहीं करना है इस पैक को। इसे लगाइए, पूरी रूट्स पर लगाइए, स्कैल्प पर लगाइए, लंबाई पर लगाइए बालों की। जो रिजल्ट मिलेगा ना, मेरा परिवार उससे खुश हो जाएगा, इतना फ़ायदेमंद है। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको इस जादुई पैक को बनाकर बताया है। साथ ही साथ मेथी और चावल का ये जो राइस वाटर और फेनुग्रीक वाटर है, इसे वीक में दो बार बालों पर लगाइए, रात भर लगाएं। सुबह उठकर नहाने से पहले मेरे इस हेयर पैक को लगाइए। इस टॉनिक को वीक में दो बार लगाना है, हेयर पैक को वीक में एक बार लगाना है। सभी उम्र वाले इसका इस्तेमाल करें। आपके बच्चे छोटे हैं तब भी मेथी और चावल के पानी को बच्चों को भी लगाएं, ताकि स्टार्टिंग से ही बालों की केयर हो और बालों की ग्रोथ अच्छी हो सके।
ये पैक ऐसा है जो आपके स्कैल्प से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करेगा। आपके स्कैल्प में कोई इन्फेक्शन है वो भी दूर होगा। मेथी और राइस वाटर, दही का ये जो कॉम्बिनेशन है, ये आपके हेयर फॉलिकल में मेलेनिन के प्रोडक्शन को बढ़ाएगा और जब मेलेनिन का प्रोडक्शन बढ़ता है तो बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं। एक उम्र आने पर ही बाल सफ़ेद होंगे, यानी कि प्रीमेच्योर ग्रे हेयर की समस्या समाप्त होगी। देखिए, मेरी बेटी इस राइस वाटर को लगा रही है। कभी-कभी वह केवल राइस वाटर लगाती है, कभी-कभी मेथी और चावल दोनों को मिक्स करके भी उस टॉनिक को लगा रही है। इसीलिए उसको इतना अच्छा रिजल्ट मिला है और बालों की ग्रोथ इतनी अच्छी हुई है। पूरी रूट्स पर लगाइए और जो रिजल्ट मिले मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको इसका रिजल्ट कैसा मिला। तो चेंज करके लगाइए फेनुग्रीक वाटर, राइस वाटर, ये बहुत ही अच्छे हेयर ग्रोथ सीरम है, टॉनिक है, बाज़ार की चीज़ों से 100% सेफ हैं। तो परिवार को वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ Tips Theatre चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों तो Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, रेमेडी को ट्राई करें और आपको मिलेगा इसका 100% रिजल्ट। इस तरह से मेरी बेटी ने इस टॉनिक को लगा लिया है और इस टॉनिक को वो लगाने के बाद रात भर रखती है, जैसे तेल रखते हैं ना वैसे ही, क्योंकि बाल चिपचिपे नहीं होते हैं। नेक्स्ट डे वो हेयर वॉश करती है और इससे वह बहुत खुश है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।